ओके सो भाई गाड़ी तो हो गई अपनी साफ़। आज की वीडियो में आपको बहुत सारी चीज़ें बतानी है मेरे को, क्योंकि ये मैं दो तीन दिन से सोच रहा था कि वीडियो बनाऊंगा बनाऊंगा, बाकी लाइट इधर से आ रही है, इधर से ज़्यादा अच्छा आएगा। तो दो तीन दिन से सोच रहा था मैं बनाऊंगा, बट मेरे को फिर टाइम ही नहीं मिला भाई। lockdown में बोलोगे कि अमन भाई टाइम कैसे नहीं मिला, तो भाई टाइम ऐसे नहीं मिला कि बहुत ज़्यादा बिजी हो गए नेटफ्लिक्स में और चिल करने में, समझ रहे होगे। तो भाई अभी जो है ना, ये अभी स्टार्टिंग में आपने देखा ये जोप्सू वाला, तो ये जोप्सू वाले के लिए मेरे को इंस्टा पे भी मैसेज कर रहे थे भाई लोग कि भाई ये कब आएगा अपने car Muters के स्टोर पे, क्योंकि अमेज़ोन पे तो आठ सौ रुपये का है। तो भाई ये आएगा lockdown के बाद में ही। बाकी रिजल्ट आपको दिखा देता हूँ एक बारी और, अगर उस वीडियो में थोड़ा बहुत कम दिखाया हो तो। ये देखो अभी तो ये वैसे वाइज़र का कमाल है। बाकी ये देखोगे जो डस्ट होती है ना, डस्ट ये ऊपर ऊपर की साफ़ कर पाता है, बट ये जो चिपक गई ना, जम गई, ये वाली भाई आपकी वॉशिंग से ही जाएगी। प्लस ये देख लो यहाँ पे मैंने भी मारा है और यहाँ पे मैंने नहीं मारा, तो ये देखो दोनों में जो है बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है। तो ये जो है ना डस्ट हटा सकता है आपकी, लेकिन जब गाड़ी को प्रॉपर वॉश की ज़रूरत हो तो वो तो करना ही पड़ेगा। तो आ जाते हैं आज के टॉपिक के ऊपर। तो टॉपिक आज का है हमारा lockdown ख़त्म होने वाला है ऑलमोस्ट, होपफुली कि थर्टी फर्स्ट मई को ये जो है ख़त्म हो जाएगा। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि गाड़ी को कैसे स्टार्ट करना है, क्या क्या चीज़ें आपने चेक करनी है स्टार्ट करने से पहले, क्योंकि कुछ मेरे जैसे भाई हैं जिन्होंने हफ्ते में एक दिन गाड़ी चलाई है, कुछ मेरे फ्रेंड जैसे हैं जिन्होंने डेली गाड़ी चलाई है, और कुछ ऐसे जिन्होंने हाथ ही नहीं लगाया। तो आज की वीडियो उन लोगों के लिए जिन्होंने हाथ ही नहीं लगाया। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि भाई क्या क्या आपको चेक करना पड़ेगा जब आप lockdown से पहले अपनी गाड़ी निकालते हो। सो भाई गाड़ी निकालने से पहले आप सबसे पहले तो अनलॉक करोगे, अगर आपकी सेंटर लॉकिंग बच गई है यानी कि बैटरी में आपके करंट है थोड़ा बहुत, उसके बाद आप पावर विंडो करोगे, तो वो मैं आपको बता देता हूँ कैसे करोगे। सबसे पहले आपने चाबी लगा लेनी है भाई अपनी, और इसके अंदर जितने भी वार्निंग साइन आ रहे हैं ना, आप देख पाओगे अभी बहुत सारे वार्निंग साइन है इसके अंदर, जो कि आपके चले जाते हैं जब आप इंजन को स्टार्ट करोगे। तो अभी जो है हमको चेक करनी है कि भाई हमारी गाड़ी में बैटरी है कि नहीं। तो देखो लाइट तो मेरी ऑन हो रही है फिलहाल के लिए। बाकी अगर ढंग से चेक करनी है आपको गाड़ी की बैटरी कैसी है, तो अगर आपकी पावर विंडो सही स्पीड पे चल रही है तो यानी कि बैटरी अच्छी खासी है। अब स्टार्ट करेंगे गाड़ी को, तो भाई किसी की गाड़ी सिंगल सेल्फ में स्टार्ट हो सकती है, किसी की दो में होगी, किसी की तीन में होगी। तो मेरी तो दो में हुई थी, सुबह सुबह भी मैं स्टार्ट करके लाया हूँ। तो, तो देखते हैं भाई वार्निंग साइन कितना है। दरवाज़ा खुला है, पार्किंग ब्रेक लगी है, और पार्किंग ब्रेक हटते ही ये दोनों पार्किंग की आती है मेरी गाड़ी में ना, ठीक है हट गई। तो भाई मेरी गाड़ी में अभी तक कोई वार्निंग साइन है नहीं फिलहाल के लिए। तो ये चीज़ जो है हमारा इंजन ऑन हो गया है। इंजन जब तक ऑन है इसको दो मिनट के लिए ऑन रखना है, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि आपने भी करना क्या है। जब आप, अभी तो मेरी आरपीएम जो है वो तीन पे है, लेकिन जब आप ऑन करोगे ना अपनी गाड़ी को जस्ट, तो आपकी आरपीएम ऑलमोस्ट ये एक हज़ार आरपीएम तक आ जाएगी। तो वो आप देख लेना, वो कोल्ड स्टार्ट लेती है गाड़ी अपने आप, ऑटो चौक जैसे हमारी बाइक्स के अंदर होता है, हम खींच के चौक पुल करते हैं, तो इसके अंदर ईसीयू के अंदर ही सब कुछ प्रोग्राम है, कितना फ्यूल देना है, कितना एयर देना है, कितना क्या देना है, सब उसको पता है। तो उसकी टेंशन आपने नहीं लेनी। जब तक वो थोड़ा सा कूल डाउन होके अपना जो आपका आरपीएम हमेशा रहता है ना वहाँ तक ना आ जाए तो गाड़ी को ड्राइव मत करना। इतने दिन बाद गाड़ी स्टार्ट हुई है, नीचे के चेंबर में जाके सारा ऑयल इकट्ठा हो जाता है, तो ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। इसके बाद आपने जो है अपनी गाड़ी की करनी है इंस्पेक्शन। अभी हम गाड़ी बंद कर देते हैं क्योंकि मैं ऑलरेडी ड्राइव करके लाया हूँ। तो सो मेरी गाड़ी का जो ऑयल जितना भी सर्कुलेट होना था कोल्ड स्टार्ट भी दे दिया, सर्कुलेट भी कर दिया। अब जब तक आपकी गाड़ी दो मिनट के लिए कोल्ड स्टार्ट ले रही है, यानी कि जब तक आपका इंजन ऑयल रन हो रहा है आपकी गाड़ी के अंदर, तब तक हमको गाड़ी के ना अगल बगल पूरे चेक करने हैं। भाई कैसे करने हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। आपने सबसे पहले टायर चेक करना है, टायर में प्रेशर सही आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो टायर में देख पाओगे भाई इसमें अपना जो है प्रेशर है फिलहाल के लिए। ये टायर स्टिकर जो है पत्थर पर लग लग के जो है ख़राब हो गए हैं, देख पाओगे, ठीक है। तो ये जो है टायर स्टिकर का कुछ करेंगे हम लोग, नया टायर स्टिकर लाएंगे रबड़ वाला, वो लगाएंगे। तो टायर प्रेशर जो है वो आपने देख लिया। अब सेम इसी तरीके से आपको भाई सारे टायरों में चेक कर लेना अपने, तो इधर भी है और I guess उस तरफ भी होना चाहिए। तो भाई इधर भी है अपना टायर प्रेशर और इधर भी है, तो अपने में तो सब कुछ सही तरीके से रहता है। उसके बाद आपने जो नेक्स्ट चीज़ चेक करनी है कि भाई गाड़ी के अंदर कोई खाने पीने की अगर आपकी चीज़ रह गई हो, जैसे कि इसके अंदर आमतौर पे बिस्किट्स पड़े रहते हैं तो इधर पड़े रहता है कुछ, या फिर पीछे के जो अपना ट्रे होता है उस पर कुछ पड़ा रहता है, तो वहाँ पे आपने चेक करना है कि आपकी गाड़ी में कोई चूहा या फिर भाई कोई जानवर ने आके अपना घर तो नहीं बसा लिया। वो आप देख सकते हैं, एक बारी नॉर्मल इंस्पेक्शन रहेगी ये वाली आपकी। तो अभी तक गाड़ी में सो फार सो गुड, कोई प्रॉब्लम है नहीं यहाँ पे। वायर की ज़रूरत है थोड़ी सी, लेकिन ये अपना चलता है क्योंकि ये चीज़ हम ही ने फैलाई है। नेक्स्ट चीज़ अपनी आपको दिखा देते हैं भाई इसके अंदर की, जैसे कि फ्रंट साइड पे आते हैं तो फ्रंट साइड पे सबसे पहले आपने देखना है कि इसके अंदर कोई वायर वुयर तो आपकी कटी हुई नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि चूहा आ गया हो इतने टाइम में। तो वायर वायर आपने जितनी आप देख सकते हो उतनी तो देख ही सकते हो, क्योंकि इंजन आपका स्टार्ट हो चुका है, तो एज सच प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, बट तब भी एक बारी आपने अपने वायर वायर चेक कर लेना है। उसके बाद आपने नीचे की तरफ जाना है, नीचे की तरफ देखना है कि भाई कोई ऑयल स्पिल तो नहीं हो रहा, कोई लिक्विड तो नहीं आ रहा, या कुछ ऐसा एक्स्ट्रा गिरा हुआ तो नहीं है जो कि आमतौर पर नहीं होता गाड़ी के नीचे गिरा हुआ। उसके बाद आपने अपनी सारी लिक्विड की वो चेक करनी है कि भाई लेवलिंग सही है। तो इधर ही अपनी कूलेंट हो गई, ये स्टीयरिंग का हो गया, ये ब्रेक का हो गया, आप चेक कर लेना, मैंने ऑलरेडी कर रखा है। बैटरी का जो है पानी का लेवल आप बाहर जाके चेक करवा सकते हैं। सो भाई मेन मुद्दा जो है हमारा वो आ जाता है भाई हमारा इंजन ऑयल का, कि इंजन ऑयल को आपने कैसे चेक करना है। अभी आपकी गाड़ी जो है बंद करने का टाइम आ गया, दो मिनट हो चुके हैं गाड़ी को चेक करते करते। सबसे पहले आपने अपनी डिपस्टिक निकालनी है। अब ये होगा कहाँ पे गाड़ी में भाई, पहले वो बता देता हूँ। सबसे पहले ये येलो कलर का ही होगा, 99% केसेस हैं ये आपका येलो कलर का होगा। इंजन कवर लगा हुआ है तो उसमें एक पर्टिकुलरली आपका स्पेस बना हुआ होगा, वहाँ से आप देखोगे तो आपको इस येलो कलर की ऐसी डिपस्टिक दिख जाएगी। मोस्टली इंजन के फ्रंट साइड पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो भाई डिपस्टिक जो है पहले इसको हम साफ़ करेंगे। अब मैं सिर्फ एक ही हाथ से यूज़ कर रहा हूँ। सो अभी जो है डिपस्टिक हमारी साफ़ हो गई है। इसमें आपको बता देता हूँ भाई, ये देखो इसके अंदर आपको दो होल नज़र आ रहे होंगे। ये ऊपर वाला जो होल है ये आपकी मैक्सिमम लिमिट है और जो नीचे वाला होल है वो आपकी मिनिमम लिमिट है। अगर आपका इंजन ऑयल भाई अपने मिनिमम पे है तो मिनिमम पे है तो उसको टॉपअप करवा लेना, क्योंकि नीचे चेम्बर में जाके जो है इकट्ठा हो चुका है आपका इंजन ऑयल और ऊपर के जितने भी क्रैंक शाफ्ट और जितनी भी चीज़ें वो सारी ड्राई चलेंगी। तो अभी तो वैसे रन हो जाएगा आपका थोड़े किलोमीटर तक, बट मेरी जो सजेशन है आप उसको टॉपअप करा लेना। बाकी इसमें ऊपर वाले से ज़्यादा ऊपर ना हो, नहीं तो फिर लीकेज के चांसेस होते हैं, पैकिंग वैकिंग फट जाती है गाड़ी की। तो इसमें देख पाओगे भाई अपनी जो है हमने डिपस्टिक को साफ़ कर दिया अच्छे तरीके से। अब साफ़ क्यों करना है, क्योंकि भाई हमको अब चेक करना है कि इंजन ऑयल कितने लेवल पर है हमारा। तो भाई अब इसको अगेन जो है डिप करेंगे इसके अंदर। एक हाथ से ज़रूर थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, बट आप तो दोनों हाथों से करोगे। तो ये भाई हमने डिप करा अच्छे से, पूरी लॉक हो चुकी है। अगेन इसको पुल आउट करेंगे सो भाई आपके सामने है अपना जो इंजन ऑयल का लेवल है वो बिल्कुल एक्यूरेट है, यानी कि मीडियम में है। ये देख पाओगे दोनों जो अपनी दोनों अपने जो होल थे उसके बिल्कुल बीच में आ रहा है। अब चेक करते हैं भाई इसकी क्वालिटी कैसी है। इंजन ऑयल आपका गर्म हो सकता है तो आप एक बार ही देख लेना, ठीक है। तो हमारा इतना गर्म नहीं हुआ अभी इंजन ऑयल। तो आपने इसकी विस्कोसिटी चेक करनी है। विस्कोसिटी चेक करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ भाई कैसे चेक होएगी। तो आपने इसको ऐसे ऐसे करना है। अब ये देखो इसके अंदर आपको बीच में दिखेगा कि लाइन बनने लग रही है इसके, ठीक है, लेकिन लाइन ज़्यादा लंबी कंटिन्यू नहीं हो रही, यानी कि गाड़ी की जो है इंजन ऑयल की जो लाइफ है ना वो मोस्टली जो है आपकी हाफ ख़त्म हो चुकी है। ये शायद कपड़े का डस्ट आ गया इसके अंदर, ठीक है, उसीलिए लाइन बन रही थी। तो देखते हैं दोबारा से। तो भाई लाइन देखोगे ना तो लाइन नहीं बन पा रही है, देखो। तो यानी कि अभी जो है इंजन ऑयल की आधी लाइफ ख़त्म हो गई है मोस्टली, जो मेरा आइडिया कहता है। प्लस आप देख पाओगे कि अभी भी ना आपको मेरी जो फिंगर की लाइंस है वो सारी दिखेगी, यानी कि इंजन ऑयल जो है अभी ख़राब नहीं हुआ हमारा। तो ये देखो ये सारी आपको लाइंस दिख रही है, मतलब जितनी भी फिंगर में लाइंस होती है वो सारी आपको देखने के लिए मिलेगी। तो यानी कि जो हमारा इंजन ऑयल है वो करंटली अच्छे कंडीशन में है, तो यानी कि इसको जो है हम यूज़ कर सकते हैं। इंजन ऑयल का लेवल कम भी कम नहीं हुआ हमारा, यानी कि इंजन ऑयल सही है और आप इसको भी गाड़ी को जो है चला सकते हो। तो ये जो चीज़ थी भाई इंजन ऑयल हमारा मेन था चेक करने के लिए, और यही मेरा मोटिव था भाई वीडियो बना के कि आप ये देख लेना। अब इसमें एक चीज़ और बता देता हूँ, इंजन ऑयल जैसे आपने अभी देखा कि बिल्कुल ऑयल था, डार्क डार्क कलर हो गया था, बिल्कुल लाइट है तो मतलब अच्छा है, डार्क है तो मतलब आधी लाइफ ख़त्म हो चुकी है, थोड़ी बहुत बची होगी तो बची होगी। बिल्कुल काला इंजन ऑयल तो उसका मतलब है चेंज करना आपने। और मिल्की है अगर बिल्कुल हल्का सा, जैसे ये भी कलर था इसमें अगर मिल्की कलर दूधिया कलर वहाँ इस फोटो में आ रहा है, तो अगर वैसा कलर आ रहा है यानी कि आपका कूलेंट कहीं ना कहीं इंजन ऑयल के साथ मिक्स हुआ है, या फिर बारिश हुई है कहीं से कोई लीकेज है या कुछ है, तो भाई वहाँ से जो है इंजन ऑयल के चैम्बर में पानी गया कहीं ना कहीं से, इसीलिए उसका जो कलर है वो चेंज हो गया। तो ये आपने देख लेना भाई गाड़ी चलाने से पहले, अगर ये सारी चीज़ें चेक करके गाड़ी चलाओगे तो गाड़ी के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली फ़िलहाल के लिए, और हमारी गाड़ी फिट एंड फाइन है। बस टायर में हल्का सा हवा जो फ्रंट साइड पे वो बिल्कुल हल्का सा कम है, एक दो पी एस I कम होगा तो होगा, क्योंकि अभी हमने लास्ट भी हवा डलवाई थी इसके अंदर। सो वीडियो मेरे हिसाब से भाई मैंने सारी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता दिए किस तरीके से इंजन चेक कर सकते हो। इंजन सही है तो भाई सब कुछ सही है मेरी नज़र में। अगर आपको अभी भी कोई डाउट रह जाते तो भाई Instagram हैंडल आ रहा है मेरा, जाके मेरे से कुछ भी पूछ सकते हो कि भाई ये प्रॉब्लम हुई है कैसे चेक करना है। अगर आपकी गाड़ी तीन सेल्फ या चार सेल्फ में स्टार्ट नहीं होती तो पाँच दस मिनट का गैप आपने डाल देना, ताकि आपकी जो मोटर है, जो कि सेल्फ स्टार्ट मोटर है, वो ठंडी हो जाए। ओवर हीट होएगी तो अगेन वो भी ख़राब हो सकती है। तब भी स्टार्ट नहीं होती, आपने गैप गुप दे के देख लिया, आप ऑलरेडी छः सात आठ सेल्फ यूज़ कर चुके हो। उसके बाद आपने चेक करना है फ्यूल पंप में से जैसे ही आप की ऑन करोगे ना, फ्यूल पंप की फ्यूल पंप की आवाज़ आएगी गिज करके। अगर वो आवाज़ आ रही है यानी कि फ्यूल पंप वर्किंग है, फंक्शनल, जो आगे से कोई प्रॉब्लम है तो है। अगर फ्यूल पंप की आवाज़ नहीं आ रही तो फ्यूल पंप फेलियर है। पेट्रोल हो डीजल हो दोनों चीज़ें चेक कर लेना। 25% से ज़्यादा रखने की कोशिश करा करो, अदरवाइज फ्यूल पंप फेलियर का चांस होता है, खास करके डीजल गाड़ियों में।
पेट्रोल है तो भी मैं बोलूँगा कि भाई हाफ से ऊपर ही रखो, मैं भी कोशिश करता हूँ हाफ से ऊपर रखने की, हाफ टू हाफ चलाता हूँ, हाफ तक आ जाती है अगेन रिफिल, हाफ तक आ जाती है अगेन रिफिल। इस तरीके से करोगे फ्यूल पंप फेलियर होने के चांसेस आपके कम हो जाते हैं। गाड़ी के अंदर अगर खाने का सामान छूट गया तो भाई उस जगह पे ज़रूर देख लेना, अगर कोई चूहा आया तो भाई वो घास फूस या कुछ भी कपड़ा जो है इकट्ठा कर सकता है। सेम इंजन की साइड भी चेक करना है, क्योंकि इंजन जब गर्म होगा तो हो सकता है उसमें आग लग जाए, जो भी चीज़ अगर चूहा इकट्ठा करके लाया है, क्योंकि वो जो है बिल्कुल छोटे छोटे सूखे हुए घास होते हैं और आपको पता है वो बहुत जल्दी जलते हैं। तो ये चीज़ आप हमेशा चूहे वाली चीज़ हमेशा यह ध्यान में रखना, गाड़ी में कहीं भी हो सकता है भाई चूहा, उसका कोई चांस नहीं ले सकते कि भाई कहाँ होगा नहीं होगा। फिलहाल इस गाड़ी में खाने का खाने का कोई खाने का छोड़ो यार, कुछ सामान ही नहीं था, खाली इलेक्ट्रॉनिकल सामान पड़े हुए थे, चूहे का कोई काम नहीं है तार काटने के अलावा। तो तार हमारी कोई कटी नहीं है, परफेक्टली फाइन है सारी चीज़। खाली एक प्रॉब्लम जो गाड़ी में आई है वो मेरे, वो क्या प्रॉब्लम आई है कि मेरे ना सीएनजी के बटन में लाइट नहीं आ रही, तो ये मेरे को कंपनी में जहाँ से लगवाई थी वहाँ जाके दिखाना पड़ेगा, तो स्विच खराब हुई है। यूट्यूब पे मैंने वीडियो देखी थी, उसने कहा था कि बैटरी के वहाँ फ्यूज़ चेक करो, वो मैंने चेक कर लिया, वो ठीक है, बट ये जो है इसमें लाइट नहीं आ रही, यानी कि गाड़ी जो है अभी फ़िलहाल सिर्फ पेट्रोल पे ही चलेगी, तो उसके लिए जो है ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे अभी गाड़ी चलनी कितनी है, तो ये जो है मेरे को चेक कराना, बस यही प्रॉब्लम थी मेरी गाड़ी में। बाकी आपकी क्या प्रॉब्लम थी कमेंट करके बताना, कोई प्रॉब्लम तब भी रह जाती है मेरे को इंस्टा पे मैसेज करना, मैं वहाँ पे आपका रिप्लाई करूँगा, इस चीज़ का सोल्यूशन ढंग से करेंगे। और lockdown खुलने के बाद भाई प्लीज़ सारी चीज़ों का पालन करना है, मास्क लगाना है, जितनी भी चीज़ें गवर्नमेंट के नॉर्म्स है वो सारे आपने पूरे करना है। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में। होपफुली इस वीडियो में आपको मजा आया, कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो मेरे चैनल को। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट टाइम।